तो आज के इस वीडियो में जो सबसे पहले टिप शेयर कर रही हूँ मैं, जब भी हम नया राशन लाते हैं तो उनको पुराने राशन के ऊपर डाल देते हैं। जैसे कि इस डिब्बे में देख रहे हैं आप, थोड़ा दाल बचा हुआ है तो इसके ऊपर ही हम फिल कर देते हैं। तो ऐसा नहीं करना चाहिए। पुरानी दाल जो होती है या पुराना जो भी राशन होता है उसको हमें अलग निकाल लेना चाहिए। फिर साफ़ डब्बे में हमें नया राशन भर लेना चाहिए, जैसे कि ये इस तरह से भर लीजिए और उसके बाद से आप पुरानी जो भी आपकी राशन बचे हैं उसको उसके ऊपर रखिए, ताकि ये वाला पहले यूज़ हो जाए और जो नया आप ला रहे हैं ना उसको बाद में यूज़ कर सके आप। तो ये वाला ऊपर रहेगा तो आप पहले यूज़ कर पाएंगे इसको। दूसरी टिप है कि अगर डब्बे खाली हैं तो उनको पहले आपको धूप दिखा लेना चाहिए। धूप में दिखाने से मॉइस्चर उनका ख़त्म हो जाता है, साथ ही साथ नया राशन आप डालेंगे तो वो सेफ़ रहते हैं, कीड़े पड़ने के चांसेस नहीं रहते हैं। तो इसीलिए एक बार धूप में ऐसे ही इन डब्बों को रख करके धूप दिखा लीजिए। नए झाड़ू जब भी हम यूज़ करना शुरू करते हैं ना, तो एक प्रॉब्लम उनके साथ होती है कि इसमें से जो छोटे-छोटे बारीक-बारीक ग्रास होते हैं ना, वो निकलते हैं और जितनी हम क्लीनिंग करते हैं उसके साथ-साथ उतना उससे ज़्यादा कहीं डस्ट फैलता जाता है। आपने भी ये नोटिस किया होगा कि इसमें से बहुत सारा डस्ट जब ये नया होता है तो निकलता है। तो एक छोटी सी टिप है, अगर वो कर लेंगे तो काफ़ी हद तक ये डस्ट जो है वो स्टार्टिंग में ही बाहर आ जाएगी। तो अगली बार जब भी आप नया झाड़ू यूज़ करने जा रहे हैं तो यूज़ करने से पहले कोई भी एक पुरानी कंघी ले लें और कंघी का जो ये चौड़ा वाला पार्ट होता है ना, ये चौड़े वाले ब्रिसल, उधर से हम ऊपर से नीचे तक इस तरह से इनको कंघी करेंगे, कॉम्ब करेंगे, जैसे कि हम बालों की करते हैं। ऊपर से नीचे ले जाना है। इससे क्या होगा कि जितनी भी इसमें छोटे-छोटे घास फंसे हुए हैं जो बाद में डस्ट बन करके कूड़े में और भी निकलते हैं, वो क्लीन हो जाएंगे स्टार्टिंग में ही और आपका झाड़ू बिल्कुल अच्छे से वर्क करेगा। तो यहाँ पे थोड़ा सा करने के बाद आप खुद रियलाइज़ करेंगे कि इसमें से बहुत सारी डस्ट जो है बाहर आ रही है। अभी मैं आपको दिखाऊंगी। तो ऐसे ऊपर से नीचे तक पूरा कॉम्ब इसको कर लीजिए। तो यहाँ नीचे की तरफ आप देखेंगे तो मैं अभी जूम करके दिखा रही हूँ उसको कि कितनी सारी डस्ट इसमें से कॉम्ब करने के बाद निकली है। तो ये आप देख सकते हैं। और यही जो डस्ट है ये छोटे छोटे ग्रास होते हैं जो हम जब झाड़ू करते हैं नए झाड़ू से तो ये निकलता जाता है और भी गंदा होता जाता है। तो इसको इस तरह से क्लीन कर लीजिए। नए राशन को कीड़ों से बचाने के लिए उनको एक बारी धूप में ज़रूर दिखा लेना चाहिए। तो जब भी आप नया राशन लाते हैं उनको डब्बे में रखने से पहले इस तरह से पैकेट के साथ ही धूप में दिखा लीजिए। अगर आप चाहें तो इनको बर्तन में बड़े निकाल करके फैला के या किसी कपड़े, चादर, दुपट्टे के ऊपर भी फैला के धूप में दिखा सकते हैं। हम नहीं जानते कि ये राशन में कितनी नमी होती है, कहाँ कहाँ से ये होकर आता है। तो एक बारी इसको यूज़ करने से पहले धूप में दिखा लेंगे तो इसमें मॉइस्चर नहीं लगेगा, कीड़े नहीं पड़ेंगे। तो ऐसे ही पैकेट को फोल्ड करके मैं दिखा लेती हूँ। आप इनको चाहें तो अलग-अलग निकाल करके भी धूप में दिखा सकते हैं।
झाड़ू जब भी टूटता है तो आपने देखा होगा कि ये आगे से टूटता है, यहाँ से यहाँ से ये निकल निकल के झड़ना स्टार्ट होता है, यहाँ से तो ये पैक रहता है। जब भी झाड़ू आप नया यूज़ कर रहे हैं या फिर आपके पास पुराना झाड़ू पड़ा है तो एक काम कर सकते हैं ताकि ये जल्दी टूटे ना, तो एक कोई भी ऐसा रबर बैंड ले लीजिए जो बहुत टाइटली इसमें फिट हो जाए और दो से तीन बार इस तरह से इसको रोल कर लीजिए, रिपीट कर लीजिए। तो यहाँ पे डबल किया है मैंने और डबल में ये टाइट हो गया है, तो हमें टाइट रखना है। और उसको मैंने स्लाइड करते हुए यहाँ पे लाके एकदम माउथ पे ना इसके, जहाँ से ये प्लास्टिक वाला लगा होता है वहाँ लाके मैंने सेट किया। तो काफ़ी टाइट इसको रखना है जिससे कि इसका जो घास है वो धीरे-धीरे निकलती है, वो नहीं निकलेगी और झाड़ू लंबे टाइम तक चलता रहेगा। नेक्स्ट जो टिप शेयर कर रही हूँ वो इस तरह के बास्केट के ऊपर है। सभी के पास इस तरह की बास्केट होती है और बर्तन जब हम धुल के इसमें रख देते हैं ना तो पानी रिस रिस के हमारा काउंटर जो है वो भिगा देता है। आपने देखा होगा ये एरिया जो है बहुत मैसी हो जाता है, पानी इसमें से निकलता है जो बर्तन हम वॉश करके रखते हैं और सारा काउंटर गीला गीला रहता है। तो यहाँ पे काउंटर को साफ़ रखने के लिए आप इस तरह की टॉवेल यूज़ कर सकते हैं। मैंने इसके ऊपर एक कपड़ा भी लगाया है, ये एक डीआईवाई है, लेकिन आप सिर्फ टॉवेल लगा करके भी इसको क्लीन रख सकते हैं। सारा पानी इसमें ऑब्जॉर्ब कर लेगा और आपका काउंटर बिल्कुल क्लीन रहेगा। इसी से एक और टिप बता रही हूँ, इसी बास्केट से जुड़ी हुई। जब भी बास्केट में आप रखते हैं बर्तन तो आपको, आपने देखा होगा कि छोटे-छोटे जो स्पून हैं उनको हमें ढूंढना पड़ता है, क्योंकि बर्तन के साथ ये मिक्स हो जाते हैं और कभी-कभी तो एकदम नीचे हो जाते हैं जिनको हमें निकालना होता है। तो एक छोटा सा आइडिया बता रही हूँ, I hope कि आपको ये काम आएगा। तो इस तरह का कोई भी एक पुराना मसाले का डिब्बा ले लीजिए या फिर इस तरह का एक बॉटल ले लीजिए कोल्ड ड्रिंक वाली। तो मैं ये बॉटल यूज़ कर रही हूँ, इसको मैंने कट किया है ऊपर से और नीचे की तरफ मैंने तीन चार होल बनाए हैं जिससे पानी जो है पास हो पाए। यहाँ बॉटम में होल बनाया है और दो साइड में मैंने होल बनाया है ताकि इसको यहाँ पे फिक्स कर पाए। तो ऐसे ही आप दो होल ऊपर की तरफ बना लीजिए और नीचे इसके तले में तीन चार होल बना लीजिए ताकि पानी इसमें से निकल पाए। अब इसको हम यहाँ कॉर्नर पे धागे की हेल्प से फिक्स कर लेंगे। तो बस इसी धागे से मैंने इनको दो तीन नॉट लगा दी है और साइड में इसको टाइटली बांध दिया है। तो यहाँ देखेंगे आप तो एक अलग से इसमें इस तरह का एक ऑर्गेनाइज़र बन के रेडी हो गया है, जिसमें आप अलग से चम्मच, चाकू जो भी आपका है इजीली आप इसमें रख सकते हैं, आपको ढूंढना नहीं पड़ेगा। तो मैं ये करके दिखाती हूँ। तो यहाँ पे साइड में देखिए मैंने अलग से इसमें स्पून वगैरह रख दिया है। अब बास्केट में आप जो भी बर्तन रखेंगे ये मिक्स नहीं होगा और आराम से आपका स्पून मिल जाएगा। इस तरह का फूड वाला कंटेनर जो होता है उसको अक्सर हम खाने के बाद इसमें से इसको फेंक देते हैं। दही वाला ऐसा बॉक्स होता है जो बड़े काम का है। अक्सर खाने में हम हाफ हाफ क्वांटिटी में टमाटर या नींबू यूज़ करते हैं, उसके बाद से इनको फ्रीज़ में डाल देते हैं ऐसे ही। तो इन ग्लासेस को आप फेंकिए मत, अगर बचा हुआ टमाटर, नींबू या कुछ कुछ भी ऐसा सब्जी है तो आप उनको इन कंटेनर्स को यूज़ करके ऐसे रख सकते हैं ताकि आपका फ्रीज जो है गंदा ना हो। तो ऐसे ही छोटी-छोटी टिप्स को आप यूज़ करके अपने समय की और अपने पैसों की भी बचत कर सकते हैं। तो आज के लिए गाइज़ इतना ही। होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ नीचे सब्सक्राइब का बटन दे रहा होगा, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक शेयर भी कर लीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा वीडियो कैसी लगी। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye.